जम्मू कश्मीर श्रीनगर में तो वहाँ पे खाना वाना भी सही से नहीं मिलता था वहाँ पे।
हम्म।
तो पूछते थे क्या खाना खाई? तो बोलती थी आज सब्ज़ी रोटी मिला है। तो यहाँ पे हम रो भी लेते थे कि हम लोग यहाँ पे इतना सब कुछ खा रहे हैं और वहाँ वो कुछ भी नहीं खा रहे।
मतलब हम लोग सारा कुछ खा रहे हैं, लेकिन हमारी बिटिया नहीं खा पा रही, इस बात को लेकर के आप लोग रोते थे। देख सकती हैं और माँ बेटी का प्यार है, किस तरह से शालू बिटिया को मिस कर रही हैं, जो इस समय IAS भी बन गई हैं।
कि ईमानदारी से रहे और दूसरा ये कि डेली कम से कम एक दो गाँव में जाए, वहाँ की समस्याएँ देखे या हर थाने में जाए बिना बताए, वहाँ कितने एप्लीकेशन के बाद गाँव में जाऊँगी कि आपके साथ न्याय हुआ कि नहीं हुआ, उसकी यही सोच है।
हम्म। हम्म। और चलेगा। हाँ। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है प्रमोद गुप्ता और आप देख रहे हैं J Bharat News. इस वक्त मेरी मौजूदगी उत्तर प्रदेश के जौनपुर जिले में है और यह सुजानगंज क्षेत्र है। आपको बता दें कि हम आपको एक सबसे पहले एक तस्वीर दिखा रहे हैं। यह तस्वीर 2020 की है और जो बिटिया दिख रही है उसका नाम शालू है। 2020 में ही आईपीएस क्वालिफाई करती हैं और घर में खुशियां आती हैं। क्षेत्र का नाम करती हैं, जिले का नाम करती हैं, प्रदेश का नाम करती हैं। अब बिटिया आईपीएस बन गई, लेकिन उसका मन था कि मैं IAS बनूं। फिर से उसने एग्जाम दिया, अब बिटिया IAS बन गई है। माता पिता हैं, हम खास बातचीत करेंगे कि आखिर बिटिया की तैयारी कैसी रही, बिटिया क्या बचपन से अधिकारी ही बनना चाहती थी, उसके मन में इच्छा क्या थी, तमाम सारे सवाल हैं। आखिर तैयारी किस तरह से कर रही थी, कहाँ से तैयारी कर रही थी, सारा कुछ हम जानेंगे। सबसे पहले आपको बहुत बहुत बधाई हो चाचा जी।
धन्यवाद।
बिटिया ने ये थोड़ा सा चलिए, बिटिया ने एक बार फिर से कमाल किया है। अ, 2020 में आईपीएस क्वालिफाई किया था, अब IAS बन गई है। कैसा लग रहा है?
अच्छा लग रहा है।
अ, किस तरह से पढ़ाई लिखाई कर रही थी, कैसे तैयारी कर रही थी?
डेली आठ से दस घंटे पढ़ती थी।
हाँ, 8 से 10 घंटे।
हम्म।
क्या बचपन से शौक था अधिकारी बनने का?
हाँ, उसका बचपन से IAS बनना शौक था।
हम्म। अब बिटिया हैदराबाद में ट्रेनिंग कर रही है, आपके साथ नहीं रह रही है, तो मिस करती हैं, कितना मिस करती हैं बेटी?
बहुत मिस करते हैं, बहुत ज़्यादा मिस करते हैं।
हम्म।
अब तो यही होगा कि अब हमारे साथ रहेगी नहीं, अब तो मतलब जब नौकरी ज्वाइन कर लेगी तो जब छुट्टी मिलेगी तभी तो आएगी हमारे पास।
हाँ।
नौ साल की थी तब भी हम यहाँ से उसको भेजे हैं।
अच्छा, 9 साल की थी तब यहाँ से भेजी थी आप।
नौ मड़ियाऊ जवाहर नवोदय विद्यालय से।
हम्म।
वो हमारे साथ ज़्यादा नहीं रही है, लॉकडाउन में रही है और कभी कभी छुट्टी में आती थी।
मिस करती हैं बिटिया को बहुत।
बहुत ज़्यादा करते हैं। कभी कभी त्योहार पड़ता था जम्मू कश्मीर श्रीनगर में तो वहाँ पे खाना वाना भी सही से नहीं मिलता था वहाँ पे।
हम्म।
तो पूछते थे क्या खाना खाई? तो बोलती थी आज सब्ज़ी रोटी मिला है। तो यहाँ पे हम रो भी लेते थे कि हम लोग यहाँ पे इतना सब कुछ खा रहे हैं और वहाँ वो कुछ भी नहीं खा रहे।
मतलब हम लोग इतना अच्छा सारा कुछ खा रहे हैं, लेकिन हमारी बिटिया नहीं खा पा रही, इस बात को लेकर के आप लोग रोते थे। देख सकते हैं माँ के प्रति यह बिट और माँ बेटी का प्यार है, किस तरह से शालू बिटिया को मिस कर रही हैं, जो इस समय IAS भी बन गई हैं। तो मम्मी जी तो बहुत मिस करती हैं, आप भी मिस करते हैं?
हाँ।
आंखों में आंसू आ गए हैं, आप लोग ऐसे मिस करते हो, लेकिन अब बिटिया एक खुशी के भी आंसू हैं।
जब उसका श्रीनगर में एडमिशन हुआ तो बड़ी अड़चने थी।
हम्म।
आतंकवाद से ग्रस्त था उस समय।
अच्छा।
लोग मना कर रहे थे कि मत भेजो।
हम्म।
लेकिन हम लेके गए उसे।
अच्छा। श्रीनगर में जब आतंकवादी घटनाएं हो रही थी तब आप बिटिया को पढ़ाने के लिए वहां ले गए थे।
उस वहाँ ले गए और एडमिशन कराए।
क्या क्या झेला, कुछ दर्शकों को बताइए, क्या परेशानियां वहां पे हुई थी थोड़ा सा?
आने जाने में परेशानियाँ थी, ट्रेन का साधन नहीं था।
हम्म।
जम्मू
कितना किलोमीटर पैदल चलते थे आप लोग वहाँ?
पैदल नहीं, जम्मू के बाद वहाँ लड़कियों को जाना मतलब बारह घंटे का रास्ता था श्रीनगर ना।
हम्म, हम्म।
तो इसलिए आने जाने में बड़ी परेशानी होती थी।
हम्म, बारह घंटे का रास्ता।
एक तो लड़की थी, अब तो साधन बन गया सड़कें वगैरह, उस समय नहीं था।
हाँ। उस समय साधन विहीन था श्रीनगर,
हाँ, चारों तरफ आतंकवाद ग्रस्त रहा श्रीनगर। वो उसमें बाढ़ उसमें
कब कौन सा बम फूट जाए पता नहीं था, कब कहाँ गोलीबारी हो जाए, ऐसे में सुन करके जी भी घबराता होगा।
उसमें बाढ़ भी आ गया था बहुत बड़ा, तो वायुसेना निकाला था सारे बच्चों को।
हम्म। शालू जी के तो ऐसा कुछ नहीं हुआ था।
उन्हीं का नहीं कोई हुआ नहीं था, मतलब बाढ़ में सब फंस गए थे ना, एन आई टी में फंस गए थे।
अच्छा। हाँ हाँ।
तब वायुसेना वाले अपनी गाड़ी से निकाल के ले गए अपने वायुसेना के हवाई अड्डे पे।
हम्म।
तो वहाँ खाना पीना दी है, तो रात में एक एक दो दो जहाज़ से सारे बच्चों को पहुँचाए दिल्ली एयरपोर्ट पे।
अच्छा। अच्छा, फिर आ, आप लोगों ने कभी डर नहीं लगा कि मैं फिर वापस से श्रीनगर नहीं भेजूं, क्योंकि जहां आतंकवादी घटनाएं हो रही तो वहां तो डर लगता है ना?
हाँ हाँ। फिर भेजना पड़ा, गई वो फिर। तब पूरा हुआ चार साल उसको।
आप लोगों ने मना नहीं किया कि उनको पढ़ने का जुनून था?
नहीं। बहुत से बच्चे थे ना पूरे देश के, तीन हज़ार आसपास बच्चे थे।
हम्म। हम्म।
तो हौसला था कि भाई सभी जा रहे हैं तो हम भी जाएं।
एक जुनून भी था।
हाँ।
जहां आतंकवादी घटनाएं हो रही है, एक माँ का हृदय जो होता है वो कभी नहीं कहता कि जहां इस तरह की घटनाएं हो तो हमारी बेटी जाए, हमारा बेटा जाए। फिर आपने ये हिम्मत कैसे जुटाया जहां एक तरफ से आतंकवादी घटनाएं हो रही हैं?
नहीं, जब वो मतलब यहाँ पे आई तो हम बोले कि मतलब शालू कैसे वहाँ पे रहोगी? तो बोली मम्मी मैं अकेली थोड़ी हूँ, बहुत लोग हमारे जैसे हैं बच्चे, और अगर आप अगर हमें रोकोगी, अगर आप हमें हौसला नहीं दोगी तो हम पहुँच नहीं पाएँगे वहाँ तक।
हम्म। हम्म।
तो हमने बोला जाइए, तो चली गई।
आप, आप रोते हुए बेटी को विदा की होंगी,
हाँ, बारह एक बज जाता था, हम ऐसे बैठे रहते थे। जब वो अपने रूम पे पहुँच जाती थी, बोलती कि मम्मी अब हम पहुँच गए, तब हम सोते थे।
मतलब बिटिया सुरक्षित पहुँच जाए। उस फोन का फोन तो था उस समय, फोन
हाँ, फ़ोन था, फ़ोन था, मोबाइल था, फ़ोन था।
कौन था?
तो बैठे रहते थे, जब वो बता देती कि हम अपने क्लास के अंदर पहुँच गए रूम में मम्मी अब सुरक्षित, तो हम सो जाते, तब सोते थे। नहीं तो ऐसे हम बैठे रहते थे रात तक। वहाँ पे भैया डर भी लगता था, वहाँ पर अकेली लड़की जाती थी वहाँ उतनी दूर तक, तो भाई माँ है, डर तो लगेगा ही।
एक माँ का ही तो हृदय है,
अब आज सब कुछ भैया, आज सब कुछ साकार हो गया। अब
जो सपना था, जो डर था उस समय का, अब एक सापा, साकार हो गया है।
अब सब कुछ सक, अब हो गया सब कुछ साकार। अब
अच्छा, क्या चाहते हैं कि आप लोग जब बिटिया आपके अधिकारी बने, एसपी बने, तो क्या करे जनता के लिए, क्या ख्वाहिश है? जिस तरह से आज के अधिकारी कहीं ना कहीं जनता की उम्मीदों पर जब खरा नहीं उतर पाते हैं तो कोई बिटिया सोचती है, उन्हीं में से कोई एक सोचता है कि हमारा बेटा बनेगा, हमारी बिटिया बनेगी, या मैं बनूंगा, या मैं बनूंगी तो मैं ये करूंगी, जो देश में भ्रष्टाचार हैं, जो देश में आतंकवाद है, इन सबसे मैं निपटूंगा।
हम्म हम्म।
तो आप क्या चाहते हैं कि आपकी बिटिया किस तरह से निपटे, क्या आपके मन में दिले?
हम चाहते हैं कि ईमानदारी से रहे और दूसरा ये कि डेली कम से कम एक दो गाँव में जाए, वहाँ की समस्याएँ देखे या हर थाने में जाए बिना बताए, वहाँ कितने एप्लीकेशन पड़े हैं क्या हाँ हो और जितने थाने हो, हमारी लड़की कहती थी कि जितने थाने हैं सब पे जितना एप्लीकेशन पड़ेगा शाम को सब हमारे पास भेजें हर थाने वाले।
हम्म। हम्म। औचक निरीक्षण हो। हम्म, हम्म। क्या बात है, मतलब मैं हर थाना चेक करूंगी, किसी को नहीं छोड़ूंगी जो गलत काम करेगा।
वो लोग भेजें फिर मैं उसके बाद गाँव में जाऊँगी कि आपके साथ न्याय हुआ कि नहीं हुआ, उसकी यही सोच है।
हाँ, कि हर गांव में जाकर के बिटिया चेक करेगी।
हाँ जो एप्लीकेशन थाने में पड़ेंगे।
मतलब कि आपकी क्या इच्छा है? पिताजी तो बता रहे हैं कि जहाँ थाने, थाने हैं जो जनता के कार्य नहीं हो रहे हैं, कोई दुखिया है उसकी सुनेगी। आपके मन में क्या इच्छा है?
ईमानदारी से काम करें, गरीबों का सुने, सब कुछ सही सही करें, ईमानदारी से रहे भैया, बस यही आशीर्वाद है।
लोग न्याय मिले और क्या।
क्या कभी लगा नहीं कि अ, अकेली बिटिया को मैं दिल्ली भेज रहा हूँ, जिस तरह से होता है, तो क्या कभी कोई डर लगा आपको? मन मन में कोई डर नहीं था?
नहीं, कुछ नहीं लगा। नहीं।
बिटिया जहाँ जाना चाहती थी आपने उसे भेजा।
हाँ, हम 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 ले गए उसको।
हाँ, कभी ऐसा लगा कि न, इसकी पढ़ाई को रोक दी जाए, कभी ऐसा जीवन में आया, कष्ट आया?
हाँ। नहीं, ऐसा कभी नहीं लगा, पूर्ण उम्मीद था को हो जाएगी।
हम्म।
आत्मविश्वास था इतना।
आदमी क्या रैंक आया इस बार IAS में?
इस बार चार सौ तिरपन आया।
चार सौ तिरपन रैंक आया है। कितनी खुशियां हैं।
बहुत खुशी है।
जहां लोग एक बार यूपीएससी का एग्जाम नहीं क्वालिफाई कर पाते, वहीं आपकी बिटिया ने दो दो बार एक कमाल कर दिया।
हाँ, अच्छा लगा।
क्या कहना चाहेंगे जो और बच्चे तैयारी कर रहे हैं, उन माता-पिता को क्या संदेश देना चाहेंगे आप?
लोग अगर चाहें और ठान ले कि हमें यही बनना है तो बन सकते हैं।
हाँ, ठान ले तो कुछ भी किया जा सकता है।
हाँ, कुछ भी किया जा सकता है।
ऐसे में तो अब आपके बिटिया के और आपके नाम के चर्चे होंगे क्षेत्र में, कैसा लगता है?
हाँ, ऐसा अच्छा लगता है।
अच्छा, पुराने दिनों की बात करें तो क्या कभी जीवन में कोई कष्ट रहा हो कि अब लग रहा हो कोई कष्ट हर जाएगा, कुछ ऐसा रहा है जीवन में कभी कोई परेशानी?
नहीं, ऐसा नहीं रहा है कभी।
हम्म।
लेकिन एक हमारा लक्ष्य था कि हम इसे IAS बनाएंगे और उसने भी मेहनत किया, इसलिए सपना साकार हुआ।
हम्म। हम्म। बिटिया पर गर्व है।
हाँ, एकदम गर्व है।
कितने परि-, परिवार में कितने लोग हैं चाचा जी?
दो कुल मिला के छः लोग हैं हम लोग।
छह लोग हैं।
जी।
आ, कितने बच्चे हैं आपके?
दो लड़के हैं, दो लड़कियाँ।
दो लड़के हैं, दो लड़कियां।
हम्म।
बाकी लोग क्या कर रहे हैं?
एक दुकान पर लड़का रहता है, बड़ा वाला तैयारी दिल्ली कर रहा है IAS की।
हम्म, अच्छा, और एक तो ips हो गई शालू जी, और एक बिटिया?
हाँ। हाँ। उसकी शादी हो गई।
एक ही शादी हो गई, अच्छा अच्छा।
बड़ी वाली की।
तो अब क्या लगता है कि किस तरह से, अ, जिस तरह से इन्होंने क्वालिफाई कर लिया है तो अब तो आगे बढ़ रही हैं, तो और जो, जो माता-पिता, अ, बेटियों को कम आंकते हैं, नहीं पढ़ाना चाहते, उनके लिए क्या संदेश देना चाहेंगे?
हम्म। हम्म। संदेश यही है कि लड़कों की अपेक्षा अगर लड़कियों को बीस परसेंट ध्यान दिया जाए तो कुछ भी बन सकती हैं। जितना
जैसे कि घर में बेटियां पैदा हो जाती हैं तो कई लोग सोचते हैं तो मेरे घर में बेटी आ गई है, तो आपके भी घर में एक बेटी है, ips बन गई है, तो क्या संदेश देना चाहेंगे विशेष रूप?
हाँ। हाँ। संदेश यही कि लड़कियों पर विशेष ध्यान दें पढ़ाई लिखाई पे।
हम्म, हम्म, उन्हें रोका ना जाए।
हाँ, रोका ना जाए और लड़कों की अपेक्षा कम भी ध्यान देंगे तब भी वो कुछ बन सकती हैं।
हम्म। अच्छा, मतलब इतना हंस-, हौसला और जज्बा होता लड़कियों में।
हाँ। हाँ, लड़कियों का।
अ, चाची जी, आपकी बिटिया ने कमाल कर दिया है। जहां लोग एक बार यूपीएससी का एग्जाम नहीं क्वालिफाई कर पाते, वहीं आपकी बिटिया ने दो-दो बार किया है। एक बार ips बनती हैं और प-, ट्रेनिंग चल रही है हैदराबाद में, और फिर से IAS के का एग्जाम क्वालिफाई, क्या कहना चाहेंगी?
यही कहना चाहेंगे भैया कि सब लोग गार्जियन अपने बेटी को पढ़ाएँ, आगे बढ़ाएँ, यही अच्छा लगेगा।
आ, कैसे तैयारी करवाती थी बिटिया की घर में?
घर में तैयारी, हम अकेले रहते थे तो हमारे साथ भी बेटी काम में हाथ बटाती थी और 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 अपना समय निकाल कर पढ़ाई भी करती थी।
अच्छा, काम भी करती थी। हाँ,
हाँ, बारह तेरह घंटे पढ़ाई भी करती थी।
बारह तेरह घंटे पढ़ाई करना, फिर घर के कामकाज में हाथ बटाना।
हाथ भी बटाते थे। अकेले हम थे तो हम मतलब साथ में काम करती थी हमारे।
हम्म।
हम काम ज़्यादा कर नहीं पाते थे तो लग जाती थी हमारे साथ करने के लिए। लॉकडाउन में तीन महीने हमारे साथ थी, सारा काम करती थी, खाना बनाना, बर्तन धोना, झाड़ू पोछा सब कुछ भी करती थी।
हम्म। शिक्षा दीक्षा कहाँ से हुई?
शिक्षा दीक्षा जवाहर नवोदय विद्यालय से हुआ।
हम्म।
पाँच तक तो यहीं पढ़ी सुजानगंज में, फिर उसके बाद जवाहर नवोदय विद्यालय से हुआ इंटर तक।
हम्म।
फिर फिर उसके बाद राजस्थान कोटा से आईआईटी की तैयारी की।
क्या बिटिया के मन में शुरू से ही था कि मुझे अधिकारी ही बनना है, कुछ इस तरह की चीजें?
हाँ, यही तो था, हम लोगों का भी सपना था, उसका भी सपना था। हम लोग भी सोच रहे थे पढ़ लिख लेगी तो अच्छा रहेगा।
हम्म।
पढ़ लिया उसने।
अक्सर माता-पिता बेटियों को बाहर भेजने से कतराते हैं, बेटियों को बाहर नहीं भेजते हैं, लेकिन आप लोगों ने कैसे ही ये हिम्मत जुटाई?
हम लोगों ने हिम्मत जुटाई और उसने भी हिम्मत मतलब हौसला दिया कि मम्मी हमारे ऊपर भरोसा करके हमें आप बाहर भेजो, हम कुछ बन के दिखाएँगे, हम कुछ करके दिखाएँगे आपको।
हम्म। जब बाहर बिटिया गई थी, कभी कोई परेशानी आपको सुनाई हो कि मैं इस दुख में हूँ, दर्द में हूँ, क्योंकि बाहर बहुत सारी परेशानी आती है।
नहीं, वो हमेशा हंसती थी। अगर दुख में भी थी तो अगर हम फ़ोन करते तो तो हंसती थी, हमने खाना खा लिया, हमने सब कुछ कर लिया, हमारा टेंशन आप मत करिए, हम जहाँ भी हैं जैसे भी अच्छे हैं, हम पढ़ने यहाँ पे आए हैं, जब पढ़ लिख लेंगे तो हम भी मतलब अपने जो मतलब रहेंगे, जैसे जीना चाहेंगे ज़िंदगी।
हम्म। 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 तो अभी बिटिया कहाँ है?
अभी तो हैदराबाद में आईपीएस का ट्रेनिंग चल रहा है उनका, वहीं पे है, ट्रेनिंग में है।
हम्म। हम्म।
हम्म।
जैसे गांव के लोग बधाई देने आ रहे हों, कैसा लग रहा है?
अच्छा लग रहा है। <laughs> बधाई बधाई लेना तो अच्छा लग ही रहा है।
हम्म। हाँ।
<laughs> बहुत अच्छा लग रहा है भैया।
कि, कि अब मेरा जो सपना था वो पूरा हो गया, मेरी बिटिया ने पूरा कर दिया।
हाँ, सब कुछ पूरा हो गया, सपना पूरा हो गया, बस।
अक्सर लोग ल- बेटे और बेटियों में भेद करते हैं, कभी बेटों को पढ़ा देते हैं, बेटियों को नहीं पढ़ाते हैं, तो ऐसे माता-पिता को क्या संदेश देना चाहेंगे आप?
बेटे और बेटी में कोई भेदभाव नहीं करना चाहिए। जैसे बेटा है वैसे भी बेटी है। बेटी को अगर आप पढ़ाएँगे तो बेटी भी आपको मतलब गर्व से सीना चौड़ा हो जाएगा आपका। आज मेरा भी है वैसे आपका भी होगा।
तो देख सकते हैं इन सफलताओं के पीछे कितनी ही कठिनाई होती है। जब शालू जी पढ़ रही थी तो उस दौरान जब श्रीनगर जाती हैं तो वहाँ पर आ, आतंकवादी घटनाएं हो रही थी, लेकिन फिर भी वो हिम्मत नहीं हारती हैं, अपने हौसले और जज्बे को सलामत रखती हैं। और माँ जब घबरा जाती हैं तो अपने माँ से कहती हैं, माँ रो मत, मुझे हौसला दे जिससे मैं पढ़ सकूँ, लिख सकूँ और कुछ बन सकूँ। आज वो दिन है कि बिटिया एक बार नहीं बल्कि दो दो बार यूपीएससी एग्जाम क्वालिफाई कर लेती है। प्रमोद गुप्ता, J Bharat, Jaunpur.